हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर वन करेंगे जिसका नाम है वाचन मेला। ये जो पिक्चर है पहले मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूंगा, इसके बाद हम इसके questions answer भी करेंगे। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। ओके, तो देखो जो यहाँ पे हमें पिक्चर दी गई है इसका हर एक सीन मैं आपको बताऊंगा कैसे लिखना है, कैसे पढ़ना है। पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो भी हमें वर्ड्स ये सब दिए गए हैं ना, इनका मीनिंग जान लेते हैं, तभी आप अच्छे से समझ पाओगे। सबसे पहले देखो बाल साहित्य मतलब कि यहाँ पर बच्चों की बुक्स रखी है, बच्चे यहाँ पर आकर पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको ई बुक्स, ऑडियो बुक्स मिल जाएगी। यहाँ पर विज्ञान कथा मतलब कि यहाँ पर आपको साइंस के बारे में जानकारी मिल जाएगी, साइंस के बारे में आपको बुक्स मिल जाएगी। यहाँ पर किशोर कथा, यहाँ पर मतलब कि जो थोड़ा बड़े बच्चे रहते हैं, जो 12 साल के से ज़्यादा बच्चे रहते हैं, 12 से 18 साल, उनके लिए यहाँ पर बुक्स रखी गई है, किशोर साहित्य। और ग्रंथ दिंडी मतलब कि ये एक फेस्टिवल टाइप है जहाँ पर हम बुक्स को एक पालकी में रखकर बुक्स को हम शुक्रिया बोलते हैं, धन्यवाद बोलते हैं, जो वो हमें ज्ञान देते हैं उसके लिए। ठीक है, समझ गए आप? चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पर क्या है, बोल रहे हैं देखो, समझो और बताओ। वाचन मेला। देखो वाचन मेला मतलब क्या, ऐसा मेला जहां पर हम जाकर बुक्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं, बुक्स पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो ये पिक्चर में देख के हमें क्या मालूम यहाँ पर पड़ रहा है, देखो कि एक बड़े खुले परिसर में यह मेला लगा है। मेले में बहुत से स्त्री, पुरुष और बच्चे दिखाई दे रहे हैं। मेले में स्कूली गणवेश में कुछ छात्रा छात्राएं दिखाई पड़ते हैं, जो एक सुंदर पालकी में कुछ पुस्तकें रखकर पुस्तकों की शोभा यात्रा निकाल रहे हैं। इसमें पुस्तकों को पालकी में रखकर ले जाया जा रहा है। आगे एक छात्रा हाथ में सूचना फलक लेकर चल रही है, जिस पर लिखा है ग्रंथ दिंडी। एक अन्य छात्रा के हाथ में सूचना फलक है, जिस पर लिखा है पुस्तकों से पाए ज्ञान, जाने भाषाएं विज्ञान। मेले में हमें बहुत सी तरह तरह की पुस्तकें दिखाई पड़ रही हैं। विषय अनुसार अलग-अलग विभा-, विभाग बने हुए हैं, जैसे किशोर साहित्य, बाल साहित्य, विज्ञान कथा इत्यादि। हर एक विभाग में बहुत सी पुस्तकें रखी हुई हैं। बाल साहित्य विभाग में ई बुक्स और ऑडियो बुक्स जैसे विभाग भी बने हुए हैं। इनमें रखा साहित्य डिजिटल रूप में है। पास ही विज्ञान कथा विभाग है। यहाँ एक छोटा लड़का एक लड़की से बाल साहित्य के बारे में कुछ पूछ रहा है। पीछे अनेक स्त्री पुरुष खड़े दिख रहे हैं। वहां शायद वयस्क साहित्य रखा हो।
और देखो लास्ट में आपको मैसेज दिया गया है, क्या है? पुस्तकें हैं हम सबकी साथी, प्रज्वलित करें ज्ञान की बाती। मतलब कि बुक्स हम सबकी साथी है, हम उससे अपने ज्ञान को और ज़्यादा रोशन करें और ज़्यादा बढ़ाएं। ओके, तो यहाँ पर हमारा एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो गया है। अभी हम चलते हैं questions answer की तरफ। जितने questions answer मुझे मिले हैं मैंने आपके लिए लिख के रखा है और एक्सप्लेन करता हूँ मैं आपको। तो देखो यहाँ पर हमारे है ये questions answer. इसमें पहला क्वेश्चन क्या है? रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। फर्स्ट क्या है इसमें? इस पाठ में वाचन मेले का चित्र है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या है? वाचन मेले। ठीक है। सेकंड क्या है? विद्यार्थी ने पुस्तकों की शोभा यात्रा निकाली है। यहाँ पर आपको फिल क्या करना है? शोभा यात्रा। ओके, अब चलते हैं सेकंड पर। सेकंड में देखो आपको क्या दिया गया है, सही विधान के सामने सही और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह लगाओ। क्या है पहला? यह वाचन मेले का चित्र है, तो सही है, ये तो चित्र वाचन मेले का है, हमने पढ़ा है, हमारे चैप्टर का नाम ही वाचन मेला है। अब आगे क्या है सेकंड, मेले में सिर्फ बच्चे शामिल हुए हैं, तो ये तो गलत है, मेले में बड़े बच्चे और बूढ़े सब लोग हैं। ओके, थर्ड क्या है, मेले में ई बुक की दुकान नहीं है, ये भी गलत है, अब भी हमने देखा है मेले में ई बुक्स ऑडियो बुक्स भी है, तो ये गलत है। ओके, मेले में बाल साहित्य विभाग भी है, मतलब कि बच्चों के बुक्स जो पढ़ने के लिए है वो सेक्शन भी है, तो हाँ ये सही है, हमने देखा है बाल साहित्य भी मेले में है। ओके, अब चलते हैं थर्ड पे, देखते हैं थर्ड में क्या दिया गया है। यहाँ पर बोल रहे हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। पहला क्या है, वाचन मेला कहाँ लगा है, तो आप आंसर क्या लिखोगे, वाचन मेला एक बड़े खुले मैदान में लगा है। सेकंड क्या है, शोभा यात्रा, शोभा यात्रा में कितने छात्र छात्राएं शामिल है, आप क्या आंसर लिखोगे, शोभा यात्रा में आठ छात्र छात्राएं शामिल है। आप काउंट करो पिक्चर में, आपको दिख जाएगा आठ छात्र छात्राएं हैं, छात्र छात्राएं हैं। ओके, अब देखो थर्ड में क्या है आपको, मेले में कौन कौन से विभाग दिखाई पड़ रहे हैं, तो आप उत्तर में क्या लिखोगे, मेले में विषय अनुसार अलग अलग विभाग बने हुए हैं, जैसे किशोर साहित्य, बाल साहित्य, विज्ञान कथा इत्यादि। ओके, चलो अभी फोर्थ में चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, मेले में कौन सी सूचनाएं प्रदर्शित की गई है, तो आप आंसर में क्या लिखोगे, मेले में पुस्तकों से पाए ज्ञान, जाने भाषाएं विज्ञान या सूचना प्रदर्शित की गई है। ओके, फिफ्थ क्या है, स्कूल गणवेश कितने छात्र और छात्राओं ने पहना है, तो आप आंसर क्या लिखोगे, स्कूल गणवेश आठ छात्र छात्राओं ने पहना है। अब सिक्स में क्या है आपको, ग्रंथ दिंडी में कितने विद्यार्थी के हाथ में तख्तियां हैं, उत्तर में आप क्या लिखोगे, ग्रंथ दिंडी में दो विद्यार्थियों के हाथ में तख्तियां हैं। ओके, अब चलते हैं हम सेवेंथ पर, देखते हैं क्या दिया गया है हमें। पाठ में कौन कौन से घोष वाक्य दिए गए हैं, तो आप क्या लिखोगे, पाठ में दो घोष वाक्य दिए गए हैं। पहला क्या है, पुस्तकों से पाए ज्ञान, जाने भाषाएं विज्ञान। सेकंड क्या है, पुस्तकें हैं हम सबकी साथी, प्रज्वलित करे ज्ञान की बाती। ओके, मतलब कि पहला देखो ये क्या है, इसका मतलब होता है कि पुस्तकों से हमें ज्ञान पाना है, हम उससे ज्ञान पाते हैं, हम उससे अलग अलग भाषा जानते हैं, विज्ञान के, साइंस के बारे में जानते हैं। सेकंड का मतलब क्या है, पुस्तकों जो है हम सबकी साथी है, हम सबकी दोस्त है आप बोल सकते हो, और इससे हम अपने ज्ञान को और ज़्यादा रोशन करते हैं और ज़्यादा बढ़ाते हैं। एट्थ में क्या है, विद्यार्थियों ने ग्रंथ दिंडी क्यों निकाली है? तो उत्तर क्या है, पुस्तकों के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए विद्यार्थियों ने ग्रंथ दिंडी निकाली है। ओके, मतलब कि बुक्स की इंपॉर्टेंस लोगों को बताने के लिए विद्यार्थियों ने ग्रंथ दिंडी निकाली है। ठीक है, अब देखो लास्ट में हमें क्या दिया गया है, वाचन मेले का वर्णन करो। क्या इसमें उत्तर, वाचन मेला एक बड़े परिसर में लगा है। मेले में बहुत से स्त्री पुरुष और बच्चे दिखाई दे रहे हैं। स्कूल के कुछ बच्चे पुस्तकों की शोभा यात्रा निकाल रहे हैं। पुस्तकों का एक, पुस्तकों को एक सुंदर पालकी में रखकर एक छात्रा हाथ में सूचना फलक लेकर चल रही है, जिस पर लिखा है ग्रंथ दिंडी। एक छात्र के हाथ में एक सूचना फलक है जिस पर लिखा है पुस्तकों से पाए ज्ञान, जाने भाषाएं विज्ञान। मेले में विषय अनुसार अलग-अलग विभाग बने हुए हैं, जैसे किशोर साहित्य, बाल साहित्य, विज्ञान कथा इत्यादि। देखो यहाँ पर किशोर साहित्य मतलब कि ऐसी बुक्स जो 12 साल से 18 साल के बच्चों के लिए हो। बाल साहित्य मतलब कि ऐसी बुक्स जो 12 साल के नीचे के जो बच्चे हैं, 12 साल तक के जो बच्चे हैं वो पढ़ते हो। विज्ञान कथा मतलब कि वहाँ पर साइंस से रिलेटेड बुक्स रखी हुई है। ठीक है, अब आगे क्या है, बाल साहित्य विभाग में ई बुक्स और ऑडियो बुक्स जैसे विभाग भी बने हुए हैं। मतलब कि जो बाल साहित्य, जो बच्चे लोग का जो बुक्स का जो सेक्शन है, वहाँ पर आप बुक्स को मोबाइल फ़ोन में, टैबलेट में या तो डिजी आप सुन भी सकते हो, ऑडियो बुक्स जैसे सुन सकते हो डायरेक्ट ईयरफोन लगा के। ओके, इनमें रखा साहित्य डिजिटल रूप में है। पास ही विज्ञान कथा का विभाग है। यहाँ छोटा लड़का और एक लड़की बाल साहित्य के बारे में कुछ पूछ रहे हैं। देखो विज्ञान, मैंने आपको बताया ना कि विज्ञान जो विभाग है वहाँ पर कौन सा सेक्शन है वो, वहाँ पर साइंस के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब आगे क्या है, पीछे अनेक स्त्री पुरुष खड़े दिख रहे हैं, वहाँ शायद वयस्क साहित्य रखा हो। मतलब कि पीछे बहुत सारे स्त्री पुरुष है, बड़े लोग हैं, मतलब कि वहाँ पर लगता है बड़े लोगों की बुक्स रखी हुई है, इसके लिए वो वहाँ पर है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ गया होगा। अब इसको अच्छे से पढ़ लो, क्वेश्चन answer जो दिए हैं मैंने लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ये वीडियो को आप लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.